यहां पर एक चीज बड़ी इंपोर्टेंट है जो मैं आपको बताऊंगा कि घर्वनाते समय यह फट्टी तो आप अपने पास रखिए यह आपका जो मिस्तरी राज मिस्तरी होगा उसके पास एवलेबल है तो आप दिवार पर रख रख कर देखिए कि आपकी दिवार स्ट्र में निकलती है कि जैसे घर का कोई कोर्णर उना यह आपका कोर्नर है यह कोर्णर नाइंटी डिग्री पर है यह नहीं है तो यह आपको कैसे पतलेगा इस पॉयंट का भी आप ध्यान रखें यह कोर्णर आपका 90 डिवार के बीच में यह नहीं है जैसे कनेक्टिड जो दूसरी डिवार है वो 90 डिवार पे है यह नहीं है तो उसके लिए क्या करते हैं कि आप चार फुट किसी एक डारेक्शन में ऐसे मेजर कर लीजे और तीन फुट आप ऐसे लंबाई हुए ठीक है तो तीन फुट यह हुआ और चार फुट यह हुआ इसका जो ट्राइंगल आएगा यह पांच पुट होना चाहिए तो यह एक्चुली पायथा गुरस जोरम है और यह तभी ट्रू होगा इससे यह ट्रू हो जाएगा कि जो आपका यह कॉर्णर है वो 90 डिग्री का है या नहीं है 90 डिग्री से यह होगा कि आपको एक इनफोर्मेशन आजाएगी कि यह दिवार और यह जो दिवार है वो बिलकुल सीधी चल रही है या उनके बीच में जैसे कि कुछ वर्ड्स हैं जो प्लेस टू प्लेस चेंज हो सकते हैं गुनिया बोलते हैं या रैंच बोलते हैं थोड पाइथागोरस थियोरम के अकोर्डिंग यह 3 हो जाएगा और यह 4 होगा तो यह जो आर्म है यह आपकी 5 फीट्स के आसपा 5 फीट्स आएगी अगर 5 फीट्स नहीं आती है exactly that means कि भही दिवार में तिर्चा पन आ चुका है और यह आप अगर पाउंडेशन से ही माइन में र रहा यह सी दिवार कृण फ्ट्टी रखिये बीच में फ्ट्टी के और दिवार के बीच में अगर कोई इस पेस मिलता है इसका मतलब sponsors यह हुआ कि दीवार ठेड़ा में चल रहा है तो बीच बीच में आप यह फट्टी लगा कर देख सकते हैं ओर दूसरा पॉइंट में ब बहार जब आप देखते हैं कि पूरी प्रॉपर डाइमेंशन जो हैं वो उसमें कोई रैंच या कोई गुनिया तो टाइप का तो नहीं है तो हर कॉर्णर पर आप यह चीज़ इंप्लिमेंट कीजिए तो यह पॉइंट वार जो बहुत इंपोर्टेंट है सभी के लिए थैंक्स बिए तो कॉर वच्छिंग को यह दो कर दो नहीं है